खबर शुरू करने से पहले आपके लिए एक जरूरी सूचना है। 24 अक्टूबर शाम 5 बजे झांसी में सजने वाला है the Lallantop अड्डा का मंच, हमारे सरपंच सौरभ द्विवेदी के साथ, जहां होंगे नगर के नामचीन, सिटी के एक्सपर्ट और शहर के कला और समाज के मर्मज्ञ। देश दुनिया, धंधे पानी, राजनीति की बातों से लेकर चुनावी चकल्लस, सब कुछ होगा यहाँ। तो 24 अक्टूबर को डायरेक्ट पहुंचे मुक्ताकाशी मंच एंड थैंक अस लेटर। बाकी सारी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब बढ़ते हैं खबर की तरफ। दिल्ली में Dengue एक बार फिर तेजी से फैल रहा है। बीते सालों में दिल्ली में Dengue पर काफी नियंत्रण किया गया था, लेकिन अब इसके मरीजों में फिर इजाफा देखने को मिला है। जानकार इसके लिए कोरोना संकट से प्रभावित हुई स्वास्थ्य व्यवस्था को भी जिम्मेदार बता रहे हैं। वजह जो भी हो, ये साफ है कि राजधानी में Dengue संकट अब जानलेवा हो चुका है। इसी हफ्ते खबर आई थी कि दिल्ली में इस साल Dengue से पहले मरीज की मौत हुई है। पीड़ित 35 साल की एक महिला थी। हर साल जब बारिश का मौसम जाने को होता है और सर्दियों के आने का समय होता है, उस समय एक बीमारी खूब तेजी से फैलती है, Dengue. मच्छर के काटने से होने वाली ये बीमारी हर साल अगस्त से अक्टूबर के महीने में पीक पर होती है और इस दौरान जिस एक चीज की खूब डिमांड बढ़ जाती है वो है प्लेटलेट्स। Dengue सीजन के दौरान हम अक्सर देखते हैं कि कैसे लोग किसी Dengue मरीज को प्लेटलेट्स दिलवाने के लिए जद्दोजहद कर रहे होते हैं। आइए समझने की कोशिश करते हैं कि ये प्लेटलेट्स होते क्या हैं और Dengue होने पर शरीर में इनकी कमी क्यों हो जाती है। हमारा खून तीन प्रमुख चीजों से मिलकर बना होता है। एक, लाल रक्त कोशिकाएं यानी आरबीसी यानी रेड ब्लड सेल्स, जिनका काम होता है ऑक्सीजन को एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाना। दूसरी, सफेद रक्त कोशिकाएं यानी कि व्हाइट ब्लड सेल्स, जिन्हें हम डब्ल्यूबीसी भी कहते हैं, जिनका काम होता है इन्फेक्शन से लड़ने की ताकत देना। और तीसरे होते हैं प्लेटलेट्स, इनका काम होता है चोट लगने पर खून बहने से रोकना। ये बहुत छोटे-छोटे कण होते हैं। स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में इनकी संख्या 1 लाख से 4.5 लाख तक की होती है। खून जमने की प्रक्रिया के बारे में बताते हुए Chandan institute of haematology Lucknow के डायरेक्टर डॉक्टर भूपेंद्र कहते हैं, प्लेटलेट्स बहुत छोटे-छोटे कण होते हैं। इनके अंदर सैकड़ों तरह के केमिकल्स पाए जाते हैं। इनका प्रमुख काम होता है खून को जमाना। जब नसें डैमेज हो जाती हैं तो तुरंत वहां प्लेटलेट्स पहुंच जाते हैं और ग्लू की तरह चिपक जाते हैं। प्लेटलेट्स खून के रिसाव को बंद करने की प्रक्रिया में लग जाते हैं। ये खून का थक्का जमाकर रक्त को बहने से रोकता है। इसके लिए ये फाइब्रिनोजेन नाम के ग्लाइकोप्रोटीन की मदद लेता है, जो फाइब्रिन में कन्वर्ट होकर जाली की तरह एक ढांचा बना देता है। इस ढांचे में प्लेटलेट्स जाकर चिपक जाते हैं, यानी कि पहले एक जाली बनी और फिर उस जाली में जाकर प्लेटलेट्स चिपक गए और एक कवर तैयार हो गया। इस तरह से रक्त के जमाव की जो प्रक्रिया है वो पूरी हो जाती है।
हम सब जानते हैं कि डेंगू बीमारी एडीज इजिप्टी नाम के मच्छर के काटने से फैलती है। इस मच्छर के काटने का असर होता है रक्त वाहिकाओं पर, जिनके जरिए पूरे शरीर में खून का प्रवाह होता है। डॉक्टर भूपेंद्र बताते हैं, डेंगू का वायरस कई तरह से प्लेटलेट्स को प्रभावित करता है। एक तो ये पूरे शरीर में सीधे प्लेटलेट्स को खत्म करना शुरू करता है, दूसरा ये बोन मैरो पर अटैक करता है। आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स तीनों हमारे बोन मैरो में बनते हैं, जिसकी वजह से भी प्लेटलेट्स कम होने लगती हैं। इसके अलावा ये हमारी रक्त वाहिकाओं में पाई जाने वाली इंडोथीलियम सेल्स को भी जगह-जगह डैमेज करता है। डॉक्टर ने आगे बताया, जब इंडोथीलियम डैमेज होती है तो प्लेटलेट्स उन्हें ठीक करने में लग जाते हैं, जिसकी वजह से प्लेटलेट्स का इस्तेमाल बढ़ जाता है। अब समस्या ये होती है कि प्लेटलेट्स के बनने की अपनी एक रफ्तार है। बोन मैरो के भी प्रभावित होने की वजह से इसके बनने की रफ्तार धीमी हो चुकी होती है। इधर यूज ज़्यादा तेजी से होने लगा है। एक समय ऐसा आता है जब प्लेटलेट्स की इतनी कमी हो जाती है कि डैमेज इंडोथीलियल सेल्स को भरने के लिए वे बचती ही नहीं है। तो फिर होता क्या है कि जगह-जगह से ब्लड निकलना शुरू हो जाता है। एक तरह से ये समझिए कि पाइप में ब्लड है तभी वो प्रेशर है, पाइप में छेद कर दिया तो प्रेशर कम होने लगता है। प्लेटलेट्स की कमी होने पर कुछ इस तरह के लक्षण आते हैं, जैसे शरीर पर लाल या नीले रंग के चकत्तों का आना, इसे परप्यूरा भी कहते हैं। शरीर पर लाल रंग के छोटे-छोटे दानों का आना, नाक से खून आना, मसूड़ों से खून आना, लंबे समय तक घावों से खून बहना, महिलाओं को पीरियड्स के दौरान हैवी ब्लीडिंग होना। प्लेटलेट का जीवन काल करीब सात से आठ दिन का होता है। इसके बाद ये नष्ट हो जाता है। इनके नष्ट होने और निर्माण की प्रक्रिया निरंतर चलती रहती है, लेकिन जब नए बनने वाले प्लेटलेट्स की अपेक्षा नष्ट होने वाले प्लेटलेट्स की संख्या अधिक हो जाती है तो फिर प्लेटलेट्स की कमी होने लगती है। इस कमी से होने वाली बीमारी को थ्रोम्बोसाइटोपेनिया कहते हैं। प्लेटलेट की कमी से होने वाली दिक्कतों के बारे में बताते हुए डॉक्टर भूपेंद्र कहते हैं, शरीर में प्लेटलेट की कमी की वजह से ब्रेन हैमरेज हो सकता है। कहने का मतलब ये है कि पाइप तो हमेशा फटता रहता है और प्लेटलेट ग्लू की तरह उससे चिपकाता रहता है, लेकिन जब वो नहीं है शरीर में तब शरीर में हैवी ब्लीडिंग हो सकती है और ये कहीं से भी हो सकती है, चाहे वो ब्रेन हैमरेज के फॉर्म में हो या फिर चाहे हैवी ब्लीडिंग पीरियड्स के फॉर्म में। नाक से भी तेजी से ब्लड आता है और बंद नहीं होता है। इसके अलावा अगर कहीं चोट लग गई तो खून बहता ही रहता है, थक्का जमता ही नहीं है। शरीर में प्लेटलेट्स की कमी होने पर पपीता खाने की सलाह दी जाती है। डेंगू से पीड़ित मरीज को पपीते के पत्ते का रस भी पीने के लिए दिया जाता है। इसके अलावा प्लेटलेट्स की कमी को दूर करने के लिए vitamin B twelve, vitamin C और विटामिन के युक्त चीज़ों का सेवन करने की सलाह भी दी जाती है। लेकिन सबसे ज़रूरी बात यह है कि सबसे पहले डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए, फिर वो जो बताए वही करना चाहिए। आपके लिए रिपोर्ट लिखी थी हमारे साथी गौरव ने। देखते रहिए दी Lallantop. शुक्रिया।